मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 12 जनवरी, 13 जनवरी और 14 जनवरी का दिन Mesh राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा। आने वाले तीन दिनों में मेष राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले तीन दिनों का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें। मित्रों, आने वाले तीन दिनों में अगर आपके घर परिवार की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय से पहले अगर आपके घर परिवार में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था तो आने वाले तीन दिनों में उस परेशानी को, उस समस्या को आपको ख़त्म करना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, उस परेशानी को अगर आप ख़त्म नहीं करते हैं तो आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा खराब होगा। वैसे आने वाले समय में अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो आपके प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आने वाला समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। दोस्तों, आने वाले तीन दिनों से पहले अगर आपने अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से कोई भी वादा किया था, कोई भी प्रॉमिस किया था, तो आने वाले समय में अपने वादे को, अपने प्रॉमिस को आपको निभाना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा रोमांचक और बेहतर होगा। वैसे आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक कारोबारी हैं, व्यापारी हैं, तो आने वाले समय में अपने कारोबार के क्षेत्र में, अपने व्यापार के क्षेत्र में समय का दुरुपयोग करने से आपको बचना होगा।
क्योंकि आने वाले समय में अगर आप अपना कीमती समय बर्बाद करते हैं तो आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो यही था आपके आने वाले 3 दिनों का राशिफल। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले 3 दिनों में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर और शानदार होगा। दोस्तों, आने वाले 3 दिनों में अपने समय को बेहतर और शानदार बनाने के लिए एक मंत्र है, उस मंत्र का जप आपको करना होगा। वो मंत्र है ओम हंग हनुमते नमः। ओम हंग हनुमते नमः। इस मंत्र का जप अगर आप नियमित रूप से करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।